नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने channel health and medicine Hindi में। आज के वीडियो में मैं आपको फैटी लीवर से संबंधित कुछ सिम्टम्स के बारे में बताने वाला हूं कि अगर किसी व्यक्ति को फैटी लीवर की समस्या है तो फिर उस व्यक्ति को किस प्रकार के सिम्टम्स दिखाई दे सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले पिछले वीडियो की अपडेट दे देता हूं। पिछले वीडियो में हमने बात की थी विटामिन के के बारे में कि अगर किसी व्यक्ति को विटामिन के डेफिशिएंसी है तो फिर उस व्यक्ति को किस प्रकार के सिम्टम्स दिखाई देंगे, साथ ही साथ विटामिन के डेफिशिएंसी के पीछे कौन-कौन से कारण होते हैं, उसका डायग्नोसिस किस तरह से होता है, उसकी ट्रीटमेंट किस तरह से होती है और ऐसे कौन से फूड्स हैं जिसमें अच्छी मात्रा में आपको विटामिन के मिल जाता है। वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखिए, ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं होता है कि किसी व्यक्ति को फैटी लीवर डिजीज़ की समस्या है तो शुरुआती समय में लक्षण दिखाई देते हैं। जब भी फैटी लीवर डिजीज़ की समस्या धीरे धीरे करके बढ़ने लगती है तो फिर सिम्टम्स दिखाई देना स्टार्ट होते हैं। फैटी लीवर से संबंधित जो भी सिम्टम्स होते हैं वो माइल्ड टू सीवियर हो सकते हैं, यानी कि कम आ, से ज़्यादा सीवियरिटी वाले लक्षण आपको दिखाई दे सकते हैं। तो कुछ ऐसे ही सिम्टम्स के बारे में आज के वीडियो में हम बात करेंगे। नंबर एक है Weight Loss, यानी कि वजन कम होना। देखिए, यहाँ पर जो भी Weight Loss की बात है वो अनइंटेंशनल Weight Loss, यानी कि जब भी आपकी इच्छा नहीं होती लेकिन फिर भी Weight Loss होता है तो उसे हम कहते हैं अनइंटेंशनल Weight Loss. देखिए, जब भी लीवर की काम करने की क्षमता कम होती है तो उसकी नेगेटिव इम्पैक्ट मेटाबॉलिज्म और आपकी भूख पर होती है, यानी कि मेटाबॉलिज्म कम होता है और साथ ही साथ आपको भूख भी कम लगती है, जिसकी वजह से आपका वजन धीरे धीरे करके कम होने लगता है। नंबर दो है Hepatomegaly, यानी कि आपके लीवर की साइज में बढ़ोतरी होना। देखिए, जब भी डॉक्टर्स फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं और डॉक्टर को लीवर की साइज बढ़ी हुई मालूम होती है तो यह फैटी लीवर की तरफ एक इशारा है। देखिए, जब भी आपका लीवर नॉर्मल इन साइज होता है तो फिर आपको महसूस नहीं होता है, लेकिन Hepatomegaly यानी कि जब भी लीवर की साइज बढ़ने लगती है तो राइट साइड की जो रिब्स होती है उसके नीचे आपको कुछ बढ़ा हुआ भाग महसूस होता है। अगर ऐसा कुछ भी आपको होता है तो यह फैटी लीवर की तरफ इशारा है। नंबर तीन है Edema, यानी कि पैरों और एंकल में सूजन आ जाना। देखिए, जब भी लीवर की काम करने की क्षमता कम होती है तो पैरों और एंकल में फ्लूइड एक्यूमुलेशन यानी कि पानी भर जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर सूजन जैसा दिखाई देता है। तो जब भी ऐसा कुछ भी लगे कि पैरों और एंकल में सूजन आ गई है, फूले हुए लग रहे हैं, तो फिर यह फैटी लीवर डिजीज़ की समस्या हो सकती है। नंबर चार है Fatigue & Weakness, यानी कि थकान और कमजोरी। देखिए, जब भी लीवर की काम करने की क्षमता कम होती है तो ब्लड डिटॉक्सीफाई करने की क्षमता और साथ ही साथ एनर्जी रेगुलेट करने की क्षमता भी कम होती जाती है, जिसकी वजह से आपको हर वक्त थकान और कमजोरी जैसा महसूस होता है।
नंबर पाँच है Jaundice. देखिए, जब भी लीवर डिसफंक्शन की स्थिति का निर्माण होता है, यानी कि लीवर कम काम करता है, लीवर के फंक्शन में गड़बड़ी होने लगती है, तो लीवर जिस प्रकार से पहले बिलीरुबिन को प्रोसेस करता था वो प्रोसेस करने की क्षमता है वह कम हो जाती है, जिसकी वजह से त्वचा पर और आंखों पर पीलापन देखने को मिलता है। नंबर छः है dark urine and pale stool. देखिए, जब भी लीवर की काम करने की क्षमता में गड़बड़ी होती है तो फिर बाइल प्रोडक्शन पर उसकी नकारात्मक असर होती है, साथ ही साथ जो एक्सक्रिएशन की प्रोसेस है उस पर भी नकारात्मक असर होती है, जिसकी वजह से यूरिन डार्क कलर का निकलता है, साथ ही साथ स्टूल भी पेल यानी कि क्ले कलर का निकलता है। नंबर सात है इची स्किन यानी कि त्वचा पर खुजली होना। जब भी लीवर के फंक्शन में गड़बड़ी होती है, डिसफंक्शन की स्थिति सामने आती है, तो फिर त्वचा के नीचे के भाग पर बाइल सोल्ट का निर्माण होता है, वहां पर उसका बिल्ड होने लगता है, जमावड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से त्वचा पर खुजली आने की समस्या रहती है। नंबर आठ है स्पाइडर एंजियोमास, यानी कि त्वचा पर मकड़ी के जालों के रूप में, यानी कि जिस प्रकार से मकड़ी के जाले दिखाई देते हैं उस प्रकार से रक्तवाहिनी यानी कि ब्लड वेजल्स दिखाई देती है, खास करके फेस और टोर्सो यानी कि चेहरे के भाग पर और धड़ के भाग पर। जब भी आपको चेहरे के भाग पर या फिर धड़ के भाग पर जिस प्रकार से मकड़ी ने जाला बनाया है उस प्रकार से अगर रक्तवाहिनी यानी कि ब्लड वेजल्स दिखाई देती है तो समझ लेना चाहिए कि लीवर से संबंधित कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। नंबर नौ है इजी ब्रूशिंग एंड ब्लीडिंग। हमारे लीवर में ब्लड क्लोटिंग के लिए बहुत ही ज़रूरी जो प्रोटीन होता है उसका निर्माण होता है। जब भी लीवर की फंक्शनलिटी में प्रॉब्लम होती है, काम करने की क्षमता कम होती है, तो जिस मात्रा में प्रोटीन का निर्माण होना चाहिए ब्लड क्लोटिंग रिलेटेड वह नहीं होता है, यानी कि पर्याप्त मात्रा में ब्लड क्लोटिंग से रिलेटेड प्रोटीन का निर्माण नहीं होता है, जिसकी वजह से जब भी चोट लगती है तो इजी ब्रूशिंग यानी कि फटाक से लाल चकते हो जाते हैं शरीर पर जहां पर चोट लगती है वहां पर, और जब भी खून निकलता है तो खून रुकने में बहुत ही देरी लगती है। तो अगर ऐसा कुछ भी होता है तो लीवर से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है। नंबर दस है नोजिया एंड वोमिटिंग यानी कि जी मचलना और उल्टी जैसा लगना। वैसे तो यह लक्षण बहुत ही कॉमन होता है, जब भी अगर आप कोई दवाई लेते हैं तो उसकी साइड इफेक्ट के तौर पर भी यह लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन जब भी आप दवाई नहीं ले रहे हैं लेकिन ऐसा बार बार होता है तो लीवर से संबंधित कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि लीवर का महत्वपूर्ण रोल मेटाबॉलिज्म और पाचन तंत्र से होता है। अगर लीवर के फंक्शन में प्रॉब्लम आती है तो फिर जो डाइजेशन की प्रोसेस है, जो मेटाबॉलिज्म के प्रोसेस है, उसमें रुकावट आती है, उसके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट होती है, जिसकी वजह से वोमिटिंग और नोजिया की स्थिति सामने आती है। नंबर ग्यारह है हिपेटिक एन्सेफेलोपैथी यानी कि कंफ्यूजन होना और कोग्निटिव इंपेयरमेंट का सामना करना। देखिए, हमारे लीवर की वजह से जो भी टॉक्सिन्स होते हैं शरीर में वो बाहर निकलते हैं। जैसे ही लीवर की काम करने की क्षमता कम होती है, फंक्शन में प्रॉब्लम होना स्टार्ट होता है, तो जो अच्छी तरह से जो टॉक्सिन्स लीवर शरीर से बाहर निकलता है वो निकाल नहीं पाता है, जिसकी वजह से यह टॉक्सिन्स ब्रेन तक पहुंच जाते हैं, जिसकी वजह से ब्रेन से संबंधित ये जो प्रॉब्लम है यानी कि कन्फ्यूज़न होना, मेमोरी प्रॉब्लम होना, कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट होना, यह सब स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। नंबर बारह है स्वेलिंग इन द एब्डोमेन, यानी कि हमारे एब्डोमेन पर सूजन आ जाना। देखिए, जब भी लीवर की काम करने की क्षमता कम होती है तो हमारे एब्डोमेन में फ्लूइड एक्यूमुलेशन होता है, यानी कि पानी भर जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर डिस्कम्फर्ट और पेन सामने आता है। तो ऐसा कुछ भी होता है तो लीवर से संबंधित कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो यह थी जानकारी फैटी लीवर से संबंधित कुछ सिम्टम्स के बारे में कि अगर इस प्रकार के सिम्टम्स एक या फिर अधिक आपको बार बार दिखाई देते हैं तो फिर लीवर से संबंधित कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने डॉक्टर से बात करनी काफ़ी ज़रूरी हो जाती है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।